नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। सुप्रीम कोर्ट ने इतिहास रच दिया है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के नेतृत्व में देश भर की अदालतों में फैसले में न्याय नजर आने लगा है। और इस वक्त जो खबर आपने देखी कि कैसे चंडीगढ़ मेयर चुनाव को लेकर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने खुद से ऐतिहासिक फैसला दिया और बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी। लेकिन इस बीच ऐसी खबर जो बीजेपी को और टेंशन देने वाली है, अमित शाह की नींद उड़ा देने वाली खबर भी आई है। एक मुख्यमंत्री को बड़ी राहत दी गई है और सिर्फ मुख्यमंत्री को ही नहीं, अमित शाह को झटका भी लगा है। यह भी एक रिपोर्ट है। तो चलिए पूरी खबर हम आपको बताते हैं। दरअसल एक मुख्यमंत्री जिस पर क्रिमिनल केस चलाया जा रहा था भाजपा की सरकार के द्वारा, उस मुख्यमंत्री को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। क्रिमिनल केस प्रोसीडिंग्स पर रोक लगा दी गई है और नोटिस भी जारी किया गया है उन शिकायतकर्ताओं को जिसने एक मुख्यमंत्री को फ्रेम करने की कोशिश की। और इसमें सिर्फ मुख्यमंत्री ही नहीं थे, कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता थे और मुख्यमंत्री कांग्रेस के ही हैं। बात कर्नाटक की हो रही है। कोर्ट रूम में क्या हुआ है, किसने इन लोगों को राहत दिलवाई है, वकील कौन है, तो एक बार फिर से आपको बता दें कि इस केस में भी वकील अभिषेक मनु सिंघवी और कपिल सिब्बल ही हैं और सिद्धार्थ लूथरा साहब भी थे। इन सब ने मिलकर अपनी दलीलों से एहसास करा दिया कि इस वक्त विपक्ष के नेताओं को टारगेट करने का एक षड्यंत्र है और इस षड्यंत्र को खत्म करना जरूरी है और वो सिर्फ और सिर्फ जुडिशरी ही कर सकती है। तो चलिए जरा देखिए अपने स्क्रीन पर लाइव लॉ की एक रिपोर्ट है, क्या लिखा गया है कि पिछली सरकार, जब वहां कर्नाटक में भाजपा की सरकार थी, तब एक भ्रष्टाचारी मंत्री के खिलाफ वर्तमान मुख्यमंत्री ने एक प्रोटेस्ट किया था और इसी कारण से इनके ऊपर क्रिमिनल केस लगा दिया गया। पूरी कोशिश थी कि जल्द से जल्द इन्हें सजा दिलाई जाए और इनकी भी उस वक्त की विधायकी छीन ली जाए, लेकिन ऐसा हो ना सका। और अब जब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट ने राहत दे दी है। बार एंड बेंच की रिपोर्ट देखिए, इसमें कोर्ट रूम की बातें हैं। इस रिपोर्ट को थोड़ा डिटेल में देखते हैं, उसके बाद बताएंगे कि अमित शाह को कैसे झटका लगा है। दरअसल अमित शाह का जो विवाद है वो राहुल गांधी से जुड़ा हुआ है और राहुल गांधी को भी सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। मामला manhani case से जुड़ा हुआ है, बताते हैं आपको, लेकिन पहले इस खबर को देखिए। यहां लिखा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया, राज्य के मंत्रियों रामलिंगा रेड्डी और एम बी पाटिल और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी एआईसीसी नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला के खिलाफ विरोध प्रदर्शन से संबंधित एक आपराधिक मामले में कार्रवाई पर रोक लगा दी।
तो यह बीजेपी का जो षड्यंत्र था वो फिर से फेल हो गया, क्योंकि बीजेपी यही कोशिश में रहती है, छोटे छोटे केस में फंसाओ और फिर इतनी कार्रवाई करो, इतनी कार्रवाई करो कि या तो उनकी विधायकी चली जाए या तो उनकी सांसदी चली जाए, वो कहीं के ना रहे, वो चुनाव ना लड़ सकें। यही साजिश चलती है विरोधियों को चित करने के लिए। लेकिन कब तक चलेगी? यहां लिखा हुआ है कि न्यायमूर्ति ऋषिकेश रॉय और न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा की पीठ ने कार्यवाही रद्द करने से इनकार करने के कर्नाटक उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ सिद्धारमैया और अन्य की याचिका पर कर्नाटक राज्य और अन्य प्रतिवादियों को भी नोटिस जारी किया। चूंकि उस वक्त भाजपा की सरकार थी, इस वजह से कर्नाटक स्टेट को भी यह नोटिस जारी कर दिया गया है। क्योंकि देखिए उस वक्त माहौल यह था कि ऐसे केस में, विरोध मार्च के केस में भी इन लोगों पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ाने के आदेश दिए जा रहे थे। जो लोअर कोर्ट से हैं वहां पेश होने के लिए कहा जा रहा था, हाई कोर्ट से भी राहत नहीं मिल रही थी। लेकिन अब दृश्य बदलने लगा है, अदालतों में तेवर बदल गए हैं। सुप्रीम कोर्ट से सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने जो नेतृत्व दिखा दिया, उसके बाद तो देश भर की अदालतों ने एकदम तहलका मचा रखा है। और यह मामला सुप्रीम कोर्ट कैसे पहुंचा था और फिर कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी ने अदालत के सामने क्या बातें रखी हैं वो भी बताते हैं। यहां लिखा गया है कि फरवरी 2022 के मामले में सिद्धारमैया और अन्य को ठेकेदार संतोष की आत्महत्या से मौत के बाद तत्कालीन मंत्री के एस ईश्वरप्पा के इस्तीफे और गिरफ्तारी की मांग के लिए विरोध प्रदर्शन करने के लिए हिरासत में लिया गया था। और उसके बाद क्या हुआ, निचली अदालत के सामने पेश होने के लिए कहा गया, जुर्माना तक लगा दिया गया, बहुत कुछ हो गया था। लिखा हुआ है कि निचली अदालत के समक्ष कार्रवाई रद्द करने से इनकार करते हुए उच्च न्यायालय ने 6 फरवरी को उन्हें अलग-अलग तारीखों पर निचली अदालत के समक्ष पेश होने का निर्देश दिया था। उच्च न्यायालय ने चारों नेताओं पर दस-दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया था। और जब मामले की गंभीरता बढ़ने लगी तो तुरंत कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी ने मोर्चा संभाला और सुप्रीम कोर्ट में इस केस को चुनौती दी, क्योंकि हाई कोर्ट ने भी इन नेताओं को राहत नहीं दी थी। अब तो वो मुख्यमंत्री हैं, कोई मंत्री हैं, कोई राज्यसभा सांसद हैं, ऐसे में यहां से सुप्रीम कोर्ट ने मामले की गंभीरता को जब परखा तो तुरंत में आदेश जारी हुआ कि ऐसे क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स पर रोक लगाई है। लिखा हुआ है, शीर्ष अदालत के समक्ष आज सुनवाई के दौरान राजनीतिक नेताओं की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल, अभिषेक मनु सिंघवी, देवदत्त कामत और सिद्धार्थ लूथरा पेश हुए। सिंघवी ने दलील दी कि आपराधिक मामला प्रदर्शन करने के अधिकार का इस्तेमाल करने के लिए दर्ज किया गया था और यह संविधान के अनुच्छेद 19(1 के तहत बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के पूरी तरह खिलाफ है। इस पर जज साहब ने टिप्पणी की, क्या आप जानते हैं ना कि प्रदर्शन करने के लिए भी अनुमति लेनी पड़ती है।
ऐसे में क्या यह जो छूट है सिर्फ नेताओं को मिलनी चाहिए? आम लोग भी फिर यही मांग करेंगे कि छूट मिल जानी चाहिए। तब सिंघवी साहब ने और कपिल सिब्बल साहब ने समझाया, अदालत के सामने दलीलें दी कि यह मामला कोई उदंडता करने के लिए नहीं था। किसी भी भ्रष्ट नेता के खिलाफ अगर वहां कोई घटना घटी है तो राजनीतिक पार्टी के नेता विरोध प्रदर्शन करने जाते हैं, आंदोलन करते हैं। ऐसे में सब पर क्रिमिनल कार्रवाई अगर की जाएगी, सबको सलाखों के पीछे भेजा जाएगा, यह तो दुर्भावनापूर्ण कार्रवाई हुई ना। यहां देखिए लिखा हुआ है कि सिब्बल साहब ने जवाब दिया कि कानून और व्यवस्था मौलिक अधिकार से इनकार करने का आधार तो नहीं हो सकता है। एकदम सटीक लाइन पकड़ा कि जो प्रदर्शन करने गए हैं वो उदंडता करने तो नहीं गए थे, ये सब वरिष्ठ नेता हैं, जब प्रदर्शन करने गए तो फिर इन पर इस तरीके से केस कैसे लगाया गया। इसलिए कानून के आड़ में किसी को यूं ही क्रिमिनल केस में आप फंसा नहीं सकते। वरिष्ठ वकील ने कहा कि मेरा संवैधानिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है। इसके बाद अदालत ने याचिकाकर्ताओं की दलीलें दर्ज की और निचली अदालत में चल रही कार्यवाही पर रोक लगा दी। और सिद्धारमैया साहब के अपील में जो महत्वपूर्ण बातें थी वो भी समझ लीजिए। यहां लिखा गया है कि सिद्धारमैया की अपील के अनुसार इस मामले में भारतीय दंड संहिता की धारा 141 गैर कानूनी सभा का कोई भी तत्व पूरा नहीं होता है। पांच या अधिक व्यक्तियों का एक समूह केवल तभी गैर कानूनी हो जाएगा जब उसके पास एक समान वस्तु हो और उक्त वस्तु आईपीसी की धारा 141 में पहले से पांचवें स्थान पर उल्लिखित श्रेणियों के भीतर आती है। जब विधानसभा का सामान्य उद्देश्य धारा 141 में निर्दिष्ट पांच श्रेणियों में से किसी के अंतर्गत नहीं आता है तो उक्त विधानसभा को गैर कानूनी विधानसभा नहीं कहा जा सकता है। उन्होंने आगे दलील दी कि ऐसा कोई आरोप नहीं है कि विधानसभा में कोई हिंसा हुई, कुछ हुआ ही नहीं था, तो फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स कैसे आगे बढ़ाई जा रही थी और कैसे नहीं निचली अदालत से लेकर हाईकोर्ट तक ने राहत दी। सुप्रीम कोर्ट ने इन बातों को गौर करते हुए सबको नोटिस जारी कर दिया और फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स पर रोक भी लगा दी। लेकिन यहां से गौर करने वाली बात यह है कि rahul gandhi को कैसे राहत मिली और कैसे अमित शाह को झटका लगा। तो चलिए वो भी रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं। लॉ टुडे के ट्वीट को अपने स्क्रीन पर देखिए। यहां लिखा हुआ है, rahul gandhi gets bail in 2018 defamation case for remarks against Amit Shah. Amit Shah के खिलाफ टिप्पणी करने के मामले में rahul gandhi को फिर से घेरने की कोशिश हुई, जैसे नरेंद्र मोदी के खिलाफ टिप्पणी करने के मामले में इन्हें घेरने की कोशिश हुई थी। अब यहां इस केस में सुल्तानपुर की एक लोअर कोर्ट ने, एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने rahul gandhi को राहत दी है। गुजरात में ऐसा नहीं हुआ था, गुजरात में विवाद लंबा चला था, लेकिन इस बीच सुप्रीम कोर्ट के तेवर ने सब कुछ पलट कर रख दिया है। यहां लॉ टुडे ने लिखा है, rahul gandhi was granted bail by special court in Sultanpur in a defamation case filed by BJP leader for his 2018 remarks against home minister Amit Shah. Case Bhajpa नेता ने दायर किया, मामला अमित शाह से जुड़ा हुआ था और फिर इस तरीके से अमित शाह भी तो चाह ही रहे होंगे, जैसे नरेंद्र मोदी के केस में राहुल गांधी को राहत नहीं मिल रही थी, तो देखा आपने किस तरीके से छोटे छोटे केस में विपक्ष के नेताओं को घेरने की कवायद चल रही थी और बीते कुछ महीनों से अदालतों से लोगों को निराशा हाथ लग रही थी कि हो क्या रहा है, हर मामले में जमानत खारिज, हर मामले में राहत नहीं, मामले पर तारीख पर तारीख। लेकिन एक के बाद एक कई ऐसे ताबड़तोड़ फैसले इस वक्त अदालतों से आने लगे हैं जिससे बीजेपी की, मोदी शाह की, सबकी नींदें उड़ चुकी हैं। तो आने वाले दिनों में देखिए और भी कितने बड़े-बड़े फैसले आपके सामने आएंगे जो कि देश में न्याय व्यवस्था को मजबूत तो करेंगे ही करेंगे, लोकतंत्र को भी मजबूती प्रदान करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।